समझे भी ना यात्रा का सफर थोड़ा कॉन्फेजिंग से लगता है ना वैशा ही आपके कॉलेज का सफर भी आई है इसलिए एक अच्छे रोड मैप को अपनाना बहुत जोरी है अगर आप यह रोड मैप को फॉलो करोगे तो आगे आप बहुत सी ऑपोर्चुनिटी को गरेब कर सकोगे वह उपोर्चुनिटी जो आपकी सक्सेस के लिए बहुत इंपोर्टेंट है तो वीडियो में लास तक बने रहना नाव गेट एड़ी टू इंबार्क उन दिस एक्सा सब्सक्राइब कर लिया है अब टाइम है तो गेट इंटू दा सेकेंड यर वीटिक लाइफ तो एक्सप्लोड गोल्स डैट यह तो कवर इन दा थार्ड और फॉर्ट सेमेस्टर आपने स्टॉडिस को जो भी वक्त दिया वो दिया लेकिन अब जाब आप सेकेंड यर में इ इंटर्व्यू करेक करने में मदद करेंगे तो आगे जाने से पहले जान लेते हैं कौन-कौन से टोपिक आते हैं डियेशे में बेसिक टोपिक्स लाइक सर्चिंग और सुरुबात कर रहे हैं तो मैं आपको सजेस्ट करना चाहूंगा कि आप ओनलाइन प्लेटफॉन से भी यह ले जब आप इन कंसेप्ट को सही तरह से समझ जाएंगे तो आपको अलग अलग टोपिक्स का कंसेप्शोल कुचंद सॉल्व करने इसके बाद आपका फॉर समेश्टर सुरू हो जाएगा इसके तुरहन बाद उप्स के बेसिक कंसेप्ट को सीखना शूरू करने उप्स is one of the most important concept in programming. Also, ये इंटर्वी में पूचे जाने वाले topics में से है. OOPS follow four basic principles, which are abstraction, polymorphism, inheritance, encapsulation. For a clear idea of OOPS, read these, which are based on various programming language, जैसे की OOPS in Java, OOPS in C++, OOPS in Python, OOPS in C-SARC. So, you are all set with DSA and OOPS, right? Then, आप practice problem solve कने की courses करो. Try to give your maximum time here. एक बार आपकी टेक्नालिटिस पे grief strong हो जाए. उसके बाद आप further new skill को explore कर सकते हो. जिसमें latest technology best चीजे हो सकती है. See, अगर आज की डेट में आप कुछ जादा नहीं जानते others की तूला में, तो आप successful लोगों में नहीं आ सकोगे. If you are really interested, then आपको machine learning, web development और app development explore करना शाहिए. For more exposure, यह जानने के लिए की प्रोगामिंग काम कैसे करता है. आप अभी जाकर तुरांत LinkedIn पर अपनी profile जरूर बनाओ, ताकि आप वहाँ अलग अलग professional से introduce हो सको. New companies में intensive के लिए explore कर सको. और हाँ, यह कोई sponsor video विलकुल नहीं है, मैं यहाँ बस अपनी personal राय आपके साथ share कर रहा हूँ. Then try to make and get yourself involved in as many projects as you can and keep them posting. 4 समेश तक आप new skills पर कुछ opportunity explore कर चुके होगे. तो इसके बास सबसे important step है, that is resume. रेजियूम आपको ऐसा बनाना है जिसमें आप अपने skills, education, projects and achievements etc. को better way में express किये हुए हो. और उन्हें भी different platform जहाँ profession मिलते हैं वहाँ जोर post करना है. इसमें possible है कि आपको exciting offers मिल जाए जिनसे आप अपने careers की बहतर guidance ले सको और नए skills भी सिख सको. इंटर्व्यू करे करने के लिए आपको अपनी personality पे भी ध्यान देना होगा, जिसमें बेहतर communication, proper dressing style and walking instructor involved है. Communication skills improve करने के लिए आप हमारे चैनल पे uploaded एक वीडियो देख सकते हैं, जिसमें communication skills improve करने की tips बताई गई है. Link में in description में आप इसे check out कर सकते हैं, after all this, it's time for internship, internship आपके future job के लिए बहुत ही जबरी है, इससे आप experience ले सकते हो, जो आपके future के लिए बहुत helpful proof होगी, आज की तारिख में multiple online platform से भी आप अपना internship पूरा कर सकते हैं, ताकि college के studies में को भी problem ना हो, और मैं आपको बताना आप आप इसमें बहुत हैं, तो आप इसमें भी इन्रोल कर सकते हों, तो कैसा लागा यह रोड में अगर आपको हमारोड में परशंद आया है, तो वीडियो को लाइक करें, शेर कर अपने फ्रेंज के साथ, और हाँ, ऐसी एमेजिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल सब्स् और फुल्फिल और ओल द्रेंग्स मिलते हैं नेक्स वीडियो में, थांक्यू सो मुच पर वाचिंग।